हाय एवरीवन, मैं हूँ प्रियंका और आप सभी देख रहे हैं masaledarmummy'skitchen. सो गाइस, आज की रेसिपी में बनाने वाले हैं दो तरह की इंस्टेंट वाली मिठाइयाँ, जो कि बहुत ही आसान तरीका है। दीपावली के उपलक्ष्य में आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएँ दीपावली की। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम बनाने वाले हैं छेना वाली मिठाई। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक लीटर दूध लिया है, उसको अच्छे से हम बॉयल करके फाड़ लेते हैं, यानी छेना बना लेंगे इसका। तो आप चाहें यहाँ पे नींबू से भी कर सकते हैं, वाइट विनेगर से। मैंने यहाँ फिटकरी डाल के फाड़ लिया है दूध को, बहुत अच्छे से फट जाता है फिटकरी से। दूध अच्छे से फट गया है, अब क्या करें, इसको छान लेंगे। बहुत ही आसान तरीका है इसे बनाने का, आपको बिना गैस जलाए सारी चीज़ें आपकी बन के तैयार हो जाएंगी फटाफट से। बस पनीर फाड़ने में मुझे गैस जलाना हुआ, बाकी आगे का प्रोसेस बहुत ही आसान है, फटाफट से बन जाएगा। तो पनीर को हम अच्छे से इसको मसलेंगे ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और इस तरह से रहेगा फिर स्वाद अच्छा नहीं आएगा। इसको हमें काफ़ी स्मूथ सा डो बना के तैयार करना है इसका। तो अभी गर्म है, फटाफट से हाथों से इस तरह से हम मैश करेंगे तो काफ़ी अच्छा सॉफ्ट सा डो बन के तैयार हो जाएगा। बस जैसा हमको चाहिए उसी टेक्सचर में आ गया है। तो अभी मैंने यहाँ पे थोड़ा सा काजू लिया था एक कटोरी, उसे मैंने अच्छे से पीस लिया है। अब इसे हम इसमें मिक्स कर देंगे काजू का पाउडर, और साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे milk powder. बहुत ही आसान तरीका, अगर milk powder नहीं है तो काजू का पाउडर भी डाल के आप बना सकते हैं, या दूध की मलाई हो वो भी आप डाल के बना सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है इसे बनाने का। दीपावली भी बहुत ज़्यादा भाग दौड़ हो जाती है, बहुत सारे काम भी होते हैं, तो उसमें खाना पीना भी अच्छा अच्छा बनाना होता है, मिठाइयाँ भी खूब बनानी होती हैं। तो भाग दौड़ में अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो आपकी रेसिपी बहुत ही अच्छी बनेगी मिठाई। तो मैंने चीनी भी डाल दिया है स्वाद के हिसाब से, कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से रखें। इसका डो बनाएंगे। दो चम्मच मैंने यहाँ पे दूध डाल दिया है। दूध बिल्कुल ठंडा है, गर्म बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि चीनी मैंने डाल रखा है तो मेल्ट होने लगेगा। तो अच्छे से इसका एक डो तैयार कर लेते हैं। बहुत स्मूथ सा डो नहीं बनेगा ये, फिर भी हमारे मतलब जिस तरह से हमें बर्फ़ी बनानी है उस तरह से बन जाएगा। बस किचन में आपको सात से आठ ही मिनट लगेंगे इसको बनाने में, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो डो मैंने बना लिया है इस तरह से। अभी क्या करेंगे ना, एक बटर पेपर लेंगे, आप कोई भी प्लास्टिक की सीट भी ले सकते हैं, उससे भी बहुत ही आसानी से हो जाएगा। तो मैंने बटर पेपर ले लिया, इस पर सारा डो हम डाल देंगे। तो सारे मिक्सर को इसमें डाल के इसको अच्छे से स्मूथ करेंगे। तो आप चाहें यहाँ पे बर्फ़ी का शेप या पेड़े का शेप भी दे सकते हैं, आप जैसा चाहें वैसा बना सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है। या किसी थाली वगैरह में भी इसे आप जमा सकते हैं, बहुत ही आसानी से जम जाता है। नीचे थोड़ा सा घी वगैरह अप्लाई कर लीजिएगा तो इसे चिपकेगा नहीं। और अभी मैंने बटर पेपर में इसे इस तरह से किया। किसी भी चम्मच या स्पैचुला से इसे इस तरह से स्मूथ करेंगे। आप चाहें बटर पेपर से या प्लास्टिक की शीट से भी स्मूथ बना सकते हैं। थोड़ा समय लगता है स्मूथ बनाने में, दो चार मिनट बस इतना समय लगेगा और आसानी से इसे आप इस तरह से कर सकते हैं। तो हर तरह से इसे हम एकदम स्मूथ सा इसका हम टेक्सचर तैयार करेंगे।
तो इस तरह से बटर पेपर को हम इसमें लगा देंगे। लगाने के बाद इसको हम फ्रिज में रखेंगे पंद्रह बीस मिनट के लिए ताकि अच्छे से सेट हो जाए, तब इसको हम पीसेस में कट कर लेते हैं। बहुत ही आसान तरीका फटाफट से हो जाता है। और कितनी भी आपकी भाग दौड़ हो, आप इस मिठाई को अगर बनाएंगे तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो पंद्रह बीस मिनट के बाद मैंने फ्रिज में से निकाल दिया है इसे। ये अच्छे से सेट भी हो चुका है। तो इस तरह से मैंने इसके पीसेस सारे निकाल दिए हैं। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना अच्छा आया हुआ है। कोई कह नहीं सकता मैंने इतना अच्छे से और इतने आसान तरीके से बनाया हुआ है। इसको हम निकाल लेते हैं, प्लेट में रख लेते हैं। बहुत ही आसान तरीका है, इस भाग दौड़ भरी दीपावली में आप बनाइएगा ज़रूर और अपनी फीडबैक हमारे साथ शेयर करिएगा। थोड़ा सा गार्निशिंग कर देंगे पिस्ता से। इस तरह से आप ढेर सारी मिठाइयाँ बना सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं अपनी फैमिली के साथ। और आप सभी को मैं याद दिला दूँ, अगर रेसिपी आप सभी को अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकॉन को प्रेस करना, लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए हम दूसरी अपनी रेसिपी बना लेते हैं। ये तो बहुत ही आसान है, इसमें कुछ भी नहीं करना है। हमारी मूंगफली के लड्डू बनने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पे मूंगफली को अच्छे से भून के इसका छिलका निकाल दिया है और साथ ही साथ हम लिए हैं गुड़। गुड़ को मैंने तोड़ लिया है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम गुड़ को पीसेंगे ग्राइंडिंग जार में लेके। गुड़ पहले पीसने से क्या होगा कि पहले तो पहली बात तो गुड़ बहुत ज़्यादा चिपक जाता है, जिससे क्या होगा कि पहले जब इसको पीसेंगे तो बाद में मूंगफली पीसेंगे तो सारा गुड़ इसमें साफ़ हो जाएगा। तो पहले आप भी गुड़ पीसिएगा अगर बनाइएगा तो। तो देख सकते हैं कितना मिक्सर जार में लगा हुआ है। इसी साथ मूंगफली भी हम डाल के पीस लेंगे, इससे क्या होगा सारा गुड़ साफ़ हो जाएगा। तो मूंगफली का दरदरा सा पाउडर हमें चाहिए, बहुत बारीक पाउडर नहीं चाहिए। और मूंगफली के दाने कहीं कहीं बीच में जब रहेंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा देखने में भी, खाने में भी। और इसको हम इसमें डाल के मिक्स करेंगे। तो सारी मूंगफली को मैंने पीस लिया है यहाँ पे और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो बर्तन छोटा पड़ रहा था, मैंने बड़े बर्तन में से निकाल के अच्छे से इसे मिक्स करेंगे ताकि गुड़ और मूंगफली का पाउडर जो है एक भी मिक्स हो जाए। इसमें चाहे थोड़े से तिल वगैरह भी आप डाल सकते हैं, तिल को पीस के डाला जा सकता है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। मैंने यहाँ पे मूंगफली सिर्फ गुड़ का बनाया हुआ है। आप इस दिवाली पे कौन-कौन सी मिठाइयाँ बना रहे हैं, किस-किस चीज़ के लड्डू बना रहे हैं, अपने फीडबैक हमारे साथ शेयर करिएगा, मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा। इस तरह से मैंने सारे मिक्सर को अच्छे से मिक्स कर लिया है और गुड़ और मूंगफली के पाउडर सारे मिक्स हो गए हैं। अब इसके हम लड्डू बना लेते हैं। इसके लड्डू बहुत ही अच्छे से बन जाते हैं, कोई भी मेहनत भी करने की ज़रूरत नहीं है इसमें, बहुत ही आसानी से राउंड शेप ले लेते हैं। तो बस इसी तरह से सारे लड्डू बना लेते हैं। आप छोटी बड़ी साइज़ अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे छोटे-छोटे लड्डू बनाए हुए हैं, देखने में भी काफ़ी अच्छे लगते हैं।
तो लड्डू हमारे सारे बन के तैयार हो गए हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि रेसिपी आप सभी को अच्छी लगी होगी। और रेसिपी अगर आप सभी को अच्छी लगे तो आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपका लाइक कमेंट मुझे बहुत ही हौसला देता है। तो लड्डू का टेक्सचर आप देख सकते हैं कितना अच्छा है, कितना स्मूथ है, बहुत ही मुँह में घुल जाने वाला लड्डू बन के तैयार हुआ है। आप सभी को ढेरों सारी शुभकामनाएं। हैप्पी दिवाली, बाय बाय।